हेलो एवरीवन, क्या हाल है आप लोगों के? तो स्वागत करता हूँ आपका हमारे सेशन पर और ये डेली Current Affairs की सीरीज़ जिसको हम स्टार्ट करने जा रहे हैं। तो लेट्स बिगिन। तो आज हम डिस्कस करेंगे 30 January 2021 के Current Affairs एंड ये वीडियो आपको Genius Chalk के द्वारा दिखाया जा रहा है। तो चलिए शुरू करते हैं। The tableau of which state has won the first prize in the Republic Day parade 2021? तो कौन से स्टेट का टैबलो, यानी कि टैबलो का मतलब होता है, देखिए हम 26 जनवरी की परेड में जो झांकियाँ देखते हैं, झांकियाँ इनको कहते हैं, अ, टैबलो। सो ये जो कौन से स्टेट की झांकी है जिसको फर्स्ट प्राइज़ इस बार मिला है रिपब्लिक डे परेड में, तो देखिए ये है हमारे उत्तर प्रदेश की झांकी, जिसमें कि इस बार आप जानते हैं अयोध्या की थीम थी, अयोध्या को दर्शाया गया था, जो राम मंदिर वहाँ पर मनाया गया है। तो जो राम टेम्पल था अयोध्या का, उसको जो है ये फर्स्ट प्राइज़ मिला है और इसकी थीम थी Ayodhya cultural heritage of Uttar Pradesh, यानी कि उत्तर प्रदेश की जो, जो कल्चर है उसकी हेरिटेज, राइट, यानी कि विरासत। तो ये जो है हमारा जो इसकी थीम थी। तो ये तो फर्स्ट पे है, तो यहाँ पर क्वेश्चन में आप मैंने मेंशन किया फर्स्ट पे। अगर आपसे पूछे कि सेकंड पे कौन सा है, तो सेकंड पे आपको ध्यान रखना होगा त्रिपुरा। सेकंड पे है त्रिपुरा, नॉर्थ ईस्टर्न स्टेट, ठीक है। और थर्ड पे है, थर्ड पे है उत्तराखंड, जिसको आप देवभूमि बोलते हो, द लैंड ऑफ गॉड्स, देवभूमि भी बोलते हो। तो उत्तराखंड जो है, जहाँ पर जिसकी कैपिटल है देहरादून, यहाँ पर अगरतला। तो ये तीन आपको ध्यान में रखने हैं। फर्स्ट जो है यूपी, सेकंड त्रिपुरा और third Uttarakhand. It's not UK, it's Uttarakhand, Devbhoomi, right, the land of gods. और इसके अलावा एक बहुत इंपॉर्टेंट जो एक और मिला है वो मिला है C P W D, C P W D. तो ये एक स्पेशल कैटेगरी में मिला है क्योंकि तो ये इनको स्पेशल प्राइज़ मिला है, ये इनको स्पेशल प्राइज़ मिला है जो कि, अ, इसकी फुल फॉर्म आप जानते हैं central public work department, central public work department, right. तो इनको स्पेशल प्राइज़ मिला है और ये मिला है कि इन्होंने जितने भी हमारे इंडियन आर्मी के हीरोज़ हैं जो कि सेक्रीफाइस कर चुके हैं हमारे लिए, उनके ऊपर जो है इन्होंने एक ट्रिब्यूट दिया था उनको। तो उसी के वजह से सी पी डब्ल्यू डी को एक स्पेशल प्राइज़ जो है वो मिला है और जिसकी थीम थी अमर जवान, यानी कि जो हमारे जवान हमारे देश के लिए शहादत दे गए उनके बारे में जो C P W D central public work department इसने जो है इसको ऑर्गेनाइज़ किया था, तो इनको स्पेशल प्राइज़ ये मिला। तो ये इंपॉर्टेंट है, ये आपको ध्यान में रखना है, क्योंकि इंडियन आर्मी की बात करता है, इंडियन हीरोज़ की बात करता है, तो इंपॉर्टेंट बन जाता है। तो सेंट्रल पब्लिक वर्क डिपार्टमेंट, और फर्स्ट स्टेट है उत्तर प्रदेश, सेकंड त्रिपुरा, थर्ड है उत्तराखंड। और उत्तर प्रदेश की राजधानी आप जानते ही हैं लखनऊ। और पिछले काफ़ी दिनों से हम Current Affairs में देख रहे हैं कि हर बार इसका कुछ ना कुछ पार्ट आ रहा है। तो उत्तर प्रदेश लखनऊ है, और जानते ही हैं आप योगी आदित्यनाथ जी यहाँ के सीएम योगी आदित्यनाथ जी, और आनंदीबेन पटेल ये जो है यहाँ के गवर्नर, जो कि उत्तरा यूपी और एमपी दोनों की आपकी गवर्नर है, राइट। तो चलिए आगे चलते हैं। अभी हाल ही में एक इंडेक्स आया है, करप्शन परसेप्शन इंडेक्स। इसमें इंडिया की रैंक आपको बतानी है, करप्शन परसेप्शन इंडेक्स। तो इसमें इंडिया की रैंक आई है 86, और इसमें स्कोर दिया जाता है, देखिए करप्शन परसेप्शन इंडेक्स यानी कि स्कोर दिया जाता है, यानी कि ज़ीरो से लेके हंड्रेड तक। तो इंडिया की 86 रैंक है, और ये जो टोटल जो ये क्राइटेरिया है ये 180 कंट्रीज़ पे ये देखा गया है। इंडिया की रैंक है 86 और इंडिया के जो मार्क्स हैं वो हैं 40। तो 40 मार्क्स के साथ इंडिया की रैंक है 86 आउट ऑफ 180 कंट्रीज़। और ट्रांसपेरेंसी इंटरनेशनल ने इस रिपोर्ट को पब्लिश किया है, और इसमें जो टॉप परफॉर्मर्स हैं वो आपको पता होना चाहिए। तो टॉप परफॉर्मर्स हैं न्यूजीलैंड, डेनमार्क। आप किसी भी इंडेक्स में देखेंगे तो मैक्सिमम डेनमार्क, स्वीडन, न्यूजीलैंड, इन सबको ही पाएंगे, बहुत ही पीसफुल कंट्रीज़ हैं। और तो ये है जो है टॉप, इनका जो, जो इस रैंक में टॉप पर है, राइट। और जो लोएस्ट हैं वो हैं सोमालिया और साउथ सूडान, साउथ सूडान। तो ये अफ्रीकन कंट्रीज़ हैं, सोमालिया और साउथ सूडान। ये, ये लीस्ट हैं, यानी कि लोएस्ट पर हैं, और ये टॉप पर हैं, राइट। तो ये आपको ध्यान में रखना है। और यहाँ पर ज-, ये जैसा मैंने कहा कि ज़ीरो जो है ये हाईली करप्ट और हंड्रेड मतलब हाईली क्लीन ये है। और इसका जो हेडक्वार्टर है, तो ये रिपोर्ट जैसा मैंने आपको बताया ट्रांसपेरेंसी इंटरनेशनल की रिपोर्ट है, जो कि जर्मनी, इसकी लोकेशन जो है जर्मनी के बर्लिन शहर में है, राइट। तो इसका हेडक्वार्टर है जर्मनी बर-, बर्लिन शहर में। और इसके जो चेयरपर्सन हैं फ़िलहाल, तो उनका नाम है डेलिया। आप दलिया खाते हैं तो उसे याद कर लीजिए, फरिएरा फरिएरा, दलिया से याद कर लीजिए, रूबियो। तो रूबियो दलिया खाएगा, उससे आप याद कर सकते हैं। इसकी जो फाउंडिंग हुई थी, यानी किस दिन ये फाउंड किया गया था, तो ये किया गया था फोर्थ ऑफ मई 1993 को। तो आपने काफ़ी न्यूज़पेपर में पढ़ा होगा कि ट्रांसपेरेंसी इंटरनेशनल की रिपोर्ट आती रहती है अलग-अलग चीज़ों पर, तो ये जो है इसका आंसर हो जाएगा। तो ये एक्सपर्ट्स और बिजनेस पीपल के अकॉर्डिंग जो है ये इंडेक्स निकालते हैं। तो इंडिया की रैंक 86 और सोमालिया, साउथ सूडान लीस्ट पे, New Zealand and Denmark top पर। इनमें से कौन से स्टेट बैंक के मैनेजिंग डायरेक्टर नहीं है? तो देखिए स्टेट बैंक का जो स्ट्रक्चर है, स्टेट बैंक आप जानते हैं लार्जेस्ट पब्लिक सेक्टर बैंक है इंडिया का, सबसे ज़्यादा, सबसे बड़ा लार्जेस्ट पब्लिक सेक्टर बैंक। और इसमें जो स्ट्रक्चर है वो ऐसा है कि सबसे ऊपर होते हैं चेयरमैन और इनके अंडर होते हैं चार एम डीज़, राइट, यानी कि मैनेजिंग डायरेक्टर। तो चेयरमैन फ़िलहाल में कौन है और मैनेजिंग डायरेक्टर चार जो हैं, तो देखिए जो चार मैनेजिंग डायरेक्टर्स हैं इनमें से जो आपके दो थे वो ऑलरेडी थे, पर दो की जगह खाली थी। मान लीजिए ये और ये जगह खाली थी, तो ये जो दो थे इनको अभी सेलेक्ट किया गया है। और ये कौन-कौन है, तो एक तो ये है स्वामीनाथन जानकी राम रामन जी, इनको एक इनको सेलेक्ट किया गया है। और ए के तिवारी यानी कि अश्विनी कुमार तिवारी, इनको, ये दो को एमडी के लिए सेलेक्ट किया गया है। तो ए और ई तो आपका आंसर नहीं हो सकता क्योंकि ये तो मैनेजिंग डायरेक्टर बन गए हैं। अच्छा, इससे पहले कौन से दो थे, तो ये भी आपको ध्यान रखना होगा। तो पहले कौन-कौन से दो थे, तो अश्वनी भाटिया जी ये थे ऑलरेडी, सी एस शेट्टी जी ये भी थे। तो कौन नहीं थे, तो आंसर हो गया दिनेश कुमार खरा जी। अब ये कौन है, तो गाइज ये हैं chairman of SBI bank. और इससे पहले जो चेयरमैन थे वो थे रजनीश कुमार जी। रजनीश कुमार जी SBI के चेयरमैन थे, लेकिन हाल ही में इनको बनाया गया था। तो दिनेश कुमार खरा करंट चेयरमैन है जब मैं वीडियो रिकॉर्ड कर रहा हूँ, और जानकी रामन और ये सभी जो है मैनेजिंग डायरेक्टर्स हैं। और ये आप जानते ही होंगे कि SBI का जो पुराना नाम था, ये एग्जाम्स में पूछा जाता है, वो है Imperial Bank of India, Imperial Bank of India. और इसको 1955 में नाम बदलकर स्टेट बैंक ऑफ इंडिया कर दिया गया। और इसका जो एक्ट है जिस पर ये काम करता है पूरा, ये भी State Bank of India Act 1955 पर ही काम करता है। पूरा स्ट्रक्चर इसी के हिसाब से बनाया गया है, तो ये आपको ध्यान में रखना है। और जो एमडी की पोस्ट है ये तीन साल के लिए जो है ये दी जाती है, राइट। तो आई होप ये क्लियर। अच्छा, इनकी बात करें तो स्वामीनाथन जी जो पहले थे, इससे पहले ये डेप्यूटी एमडी थे, डेप्यूटी एमडी, किसके डेप्यूटी एमडी? तो फाइनेंस के, SBI में ही फाइनेंस का जो डिपार्टमेंट है उसको संभालते थे। और जो अश्विनी कुमार तिवारी जी थे, ये भी जो है एमडी और सीईओ थे। कौन से डिपार्टमेंट के? SBI कार्ड। ये इसकी एक सब्सिडरी ब्रांच है SBI कार्ड के, ये एमडी और सीईओ थे, लेकिन अब इनको मैनेजिंग डायरेक्टर पूरे बैंक का बना दिया गया है दोनों को। और अश्विनी भाटिया जी और सी एस शेट्टी तो पहले से ही एमडी थे। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा दिनेश कुमार खरा जी। क्यों? क्योंकि ये तो चेयरमैन है और बाकी चारों जो है एमडी हैं, दो पहले थे और दो अभी बनाए गए हैं। किनको अभी न्यू वाइस चीफ बनाया गया है आर्मी का, जिन्होंने अभी जो इनकम्बेंट जो अभी हैं लेफ्टिनेंट जनरल एस के सैनी जी, इनको ये रिप्लेस करने वाले हैं। तो, तो ये जो आंसर है ये है चंडी प्रसाद मोहंती जी, इनको vice chief of army staff बनाया जाएगा। और ये जो है 1982 बैच के इन्फेंट्री ऑफिसर हैं, इन्फेंट्री ऑफिसर। और कौन सी रेजिमेंट के हैं? तो ये है राजपूत रेजिमेंट के, राजपूत रेजिमेंट के ये ऑफिसर हैं। और इसे इसके अलावा ये जो है जो इंडियन मिलिट्री कॉलेज है, इंडियन मिलिट्री कॉलेज कहाँ पर है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, देहरादून में है। उत्तराखंड की कैपिटल जो है देहरादून, तो वहाँ के ये एल्यूमिनस भी हैं राष्ट्रीय इंडियन मिलिट्री कॉलेज के। साथ में नेशनल डिफेंस एकेडमी एनडीए, उसके भी ये एलुमनाई हैं। तो ये आपको ध्यान में रखना है। इसके अलावा आपको ध्यान में रखना है कि चीफ कौन है इस समय। तो चीफ जो है, एक तो आपको चीफ कौन से हैं वो और उनका नंबर, तो 28 तो जो चीफ है हमारे वो हैं मनोज मुकुंद। मनोज, ये आप नोट कर लीजिए, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। ये पिछले साल नाइनटीन ट्वेंटी में स्टार्टिंग में बनाए गए थे। नरावने या नरवने आप कह सकते हैं। और इंडियन आर्मी जो है, ये जो इसका डे है, जो जो इनका जो मोटो है, सॉरी जो मोटो है, पंद्रह जनवरी को इनका आर्मी डे भी मनाया जाता है, ध्यान रखिए आर्मी डे। और इनका जो मोटो है वो है सर्विस बिफोर सेल्फ, यानी कि अपने से पहले दूसरों की सेवा, सर्विस बिफोर सेल्फ। और आप इंडियन आर्मी को जानते ही हैं, इनका हेडक्वार्टर कहाँ पर है? न्यू दिल्ली में है, राइट। तो फिफ्टीन जनवरी को इंडियन आर्मी डे मनाया जाता है और चंडी प्रसाद मोहंती यहाँ के वाइस चीफ बनेंगे। अच्छा, वाइस चीफ का क्या रोल है? तो देखिए ये डेप्यूटी हेड माने जाते हैं। वाइस चीफ जो है ये डेप्यूटी हेड माने जाते हैं, यानी कि second rank highest officer of Indian army, right. और ये जो पोस्ट है लेफ्टिनेंट जनरल के, जो पूरी कमांडर के, जो चीफ ग्रेड के कमांडर होते हैं उनको मिलती है। तो जैसे कि ये लेफ्टिनेंट जनरल थी तो ये भी लेफ्टिनेंट जनरल को ही मिलेगी। तो ये है चंडी प्रसाद मोहंती जी। चलिए आगे बढ़ते हैं।
इंडिया की रैंक आपको बतानी है corona virus performance index released by Lowy Institute recently. तो इसमें आपको इंडिया की रैंक बतानी है कोरोना वायरस में कि कोरोना वायरस में इंडिया की रैंक कैसी रही है। तो लोई इंस्टीट्यूट जो है ये ऑस्ट्रेलिया का एक इंस्टीट्यूट है, इसने अपनी रैंकिंग निकाली है और पैंडमिक के हिसाब से किसने कैसे हैंडल किया, तो कोरोना वायरस को हैंडल कैसे किया उसके बेस पे इन्होंने रैंकिंग निकाली है। तो ऑस्ट्रेलिया में एक शहर है सिडनी, जहाँ पर क्रिकेट स्टेडियम भी है, तो सिडनी शहर है, वहाँ की ये इंस्टीट्यूट है लो इंस्टीट्यूट। तो इन्होंने इंडिया को अगेन एटी सिक्स रैंक दी है। अभी इससे पहले हमने देखा था कि इंडिया की एक और जगह पे रैंक, यानी कि करप्शन में भी एटी सिक्स रैंक थी, और जो लो इंस्टीट्यूट की रैंकिंग है जो कि कोरोना परफॉर्मेंस हैंडलिंग को लेकर है वो भी एटी सिक्स है। और अगेन इसमें भी जो टॉप किया है जो है ये टॉप, अच्छा ये जो है तो वो तो वन एटी कंट्रीज़ में थी, ये नाइन्टी एट कंट्रीज़ में ही सिर्फ ये रैंक निकाली गई है। और यहाँ पे चाइना जो है तो इंडिया की जो रैंक है इसमें है एटी सिक्स रैंक, और ये बनाया गया है, ये जो इंस्टीट्यूट है लोई, जैसा मैंने कहा ऑस्ट्रेलिया के सिडनी में है। चाइना की इसमें कोई लिस्ट नहीं है क्योंकि हमारे इनके पास डेटा नहीं था। तो इसमें जो टॉप जो कंट्रीज़ हैं उसकी हम बात कर रहे थे तो वो है न्यूजीलैंड, इसके बाद में वियतनाम और ताइवान। ये टॉप पर जो है वो थ्री कंट्रीज़ हैं जिन्होंने बहुत ज़बरदस्त तरीके से कोरोना वायरस को हैंडल किया है। और इसके बाद में जो सबसे बॉटम, तो ये टॉप थ्री है, number one New Zealand, number two Vietnam, number three Taiwan. और सबसे जो बॉटम में है वो है ब्राज़ील। तो ये आपको ध्यान रखना है, ब्राज़ील जिसकी कैपिटल है ब्राज़ीलिया। ब्राज़ील ने बहुत वर्स्ट तरीके से इसको हैंडल किया है, तो ये जो है बॉटम पे है, सबसे लास्ट में, यानी कि नाइन्टी एट्थ पोजीशन पर है। और इंडिया की रैंक एटी सिक्स्थ, राइट। तो चाइना इसमें नहीं है क्योंकि इनके, इनका कोई पब्लिक डेटा अवेलेबल नहीं था, तो ये इसमें नहीं है। तो ये आप ध्यान रखेंगे, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, लो इंस्टीट्यूट की रैंकिंग एटी सिक्स, करप्शन की रैंकिंग एटी सिक्स। कितनी प्रगति मीटिंग्स में पीएम मोदी ने अभी तक जो है भाग लिया है? तो सबसे पहले समझना पड़ेगा प्रगति क्या है। तो जो आंसर है वो है थर्टी फाइव, राइट। तो थर्टी फिफ्थ प्रगति मीटिंग में इन्होंने जो है वो भाग लिया है। इसमें प्रगति, पी का मतलब है प्रोएक्टिव, प्रोएक्टिव, राइट। पी का मतलब है प्रोएक्टिव, मतलब प्रो, और ए का मतलब है एक्टिव, जी का मतलब है गवर्नेंस, जी का मतलब है गवर्नेंस, इसके बाद में ए का मतलब है एंड, ए का मतलब है and, and then timely, T से टाइमली, टाइमली, और इम्प्लीमेंटेशन, आई से इम्प्लीमेंटेशन, आई से इम्प्लीमेंटेशन। तो ये आपको ध्यान में रखना है। दोबारा से रिपीट करते हैं। तो पी से प्रो, प्रो, ए से active, proactive, then proactive governance and timely, it is E, timely implementation. तो ये कुछ government स्कीम्स हैं जिनको ये, तो थर्टी फिफ्थ मीटिंग जो है प्रधानमंत्री जी ने चेयर्ड की है। इसके अंदर ये क्या करते हैं कि ये प्रोजेक्ट्स जो हैं वो डिस्कस करते हैं, उनकी मीटिंग करते हैं किस तरह के प्रोजेक्ट्स होंगे, है ना, और उसके बारे में डिस्कशंस करते हैं। उसके अलावा उसमें प्रोग्राम्स चलाते हैं। तो इस बार जो है नाइन प्रोजेक्ट्स चले हैं और एक प्रोग्राम चला है। तो जो नाइन प्रोजेक्ट्स हैं वो फिफ्टीन स्टेट्स में चलेंगे, फिफ्टीन स्टेट्स में चलेंगे और इनके ऊपर जो है ओवरऑल five four six seven five, ये डेटा आपसे पूछ सकता है, five four six seven five crore रुपए खर्च होना है। ये पंद्रह स्टेट्स में चलेंगे। और जो है इसके जो इसमें जो कैटेगरीज हैं वो क्या है कि जो तीन हैं वो रेलवेज़ के हैं, नौ में से तीन रेलवेज़, मिनिस्ट्री ऑफ रेलवेज़ के लिए। इसके बाद जो दूसरे तीन हैं वो हैं रोड ट्रांसपोर्ट एंड हाईवेज़ के लिए, रोड ट्रांसपोर्ट एंड हाईवेज़ के लिए, राइट। और बाकी जो है जो रिमेनिंग है हमारे उसमें है डिपार्टमेंट ऑफ प्रमोशन, ये एक जो चलेगा प्रोजेक्ट वो डिपार्टमेंट ऑफ प्रमोशन के लिए, इंटरनल ट्रेड और department of promotion of industry, किसके प्रमोशन, इंडस्ट्री के प्रमोशन के लिए और ट्रेड के लिए। और बाकी जो है इन्होंने एक वन प्रोग्राम चलाया है। तो ये आपको ध्यान में रखना है कि प्रगति मीटिंग्स प्रधानमंत्री जी ने थर्टी फिफ्थ वाली इस बार ली है। और प्रगति का मतलब है proactive governance and timely implementation, यानी कि गवर्नेंस को और बेटर करने के लिए और एक्टिव करने के लिए। और उसका नॉर्मली यही देखा जाता है कि इम्प्लीमेंटेशन नहीं होता है, स्कीम निकल जाती है, तो उसका टाइम से इम्प्लीमेंटेशन भी किया जाए, उसके लिए इन्होंने चलाई है। तो अभी हमने डिस्कस किया था कि न्यूजीलैंड एंड डेनमार्क ने फर्स्ट पोजीशन जो है करप्शन परसेप्शन इंडेक्स में, जिसमें इंडिया की एटी सिक्स रैंक है। तो ऐसा पूछा गया है कि ये इंडेक्स हर साल कौन सी ऑर्गेनाइजेशन ये देती है, तो ये देती है ट्रांसपेरेंसी इंटरनेशनल, ये हम ऑलरेडी डिस्कस कर चुके हैं। तो यहाँ पर आपको मैंने बताया था कि जो डेटा है ये देती है ट्रांसपेरेंसी इंटरनेशनल, जो कि बर्लिन की, यानी कि जर्मनी में जो बर्लिन है वहाँ पे इसका हेडक्वार्टर है। इसके हेड हैं डेलिया फरेरा रूबियो। और जो वर्स्ट रैंक रही है वो रही है सोमालिया और साउथ सूडान की। न्यूजीलैंड और डेनमार्क इसमें टॉप पर है। चलिए आगे बढ़ते हैं।
एट्थ क्वेश्चन, तो किसने टॉप किया है कोरोना वायरस परफॉर्मेंस में, जो कि इंडेक्स रिलीज़ किया गया था लो इंस्टीट्यूट जो कि सिडनी में है, अभी अभी हमने डिस्कस किया। तो टॉप किसने किया था? न्यूजीलैंड ने टॉप किया था। अभी हमने देखा Vietnam second, New Zealand top और ताइवान थर्ड। इंडिया की रैंक इसमें भी 86 थी। China was not present in this और ये 98 कंट्रीज़ में डेटा जो है निकाला गया था। तो ये आपको ध्यान रखना है। और इसमें जो वर्स्ट है जैसा हमने डिस्कस किया तो ये था ब्राज़ील, ब्राज़ील, राइट। नेक्स्ट देखते हैं, तो कौन स-, अ, कौन से बैंक ने या कौन सी इंश्योरेंस कंपनी ने ये कृषि सखा एक ऐप है, सखा यानी कि फ्रेंड, कृषि, अ, कृषि फ्रेंड, ये निकाली है फार्मर्स के लिए। तो ये निकाली है भारतीय एक्सा जनरल ने और ये इंश्योरेंस जो है, तो ये एक स्कीम चली थी, आपको ध्यान होगा, प्रधानमंत्री फसल बीमा योजना, है ना, क्रॉप इंश्योरेंस स्कीम चली थी, आपको ध्यान होगा कुछ टाइम पहले। तो क्रॉप इंश्योरेंस जैसे कि मान लीजिए कि अभी बारिश आ गई या कोई फ्लड आ गया या स्टॉर्म आ गया तो किसानों की काफ़ी फसल ख़राब हो जाती थी। तो सरकार ने योजना निकाली है ताकि उनकी जो फसल ख़राब हुई है अगर उसका टाइम से इन्फॉर्म, इन्फॉर्म कर दिया जाए सरकार को तो वो कुछ मुआवजा उनको दे सकती है किसानों को, तो इससे किसानों का नुकसान कम हो जाएगा। तो इसके लिए कुछ फॉर्मेलिटीज़ हैं कि 24 घंटे या 48 घंटे पहले बताना होगा या ऐसा कुछ, बहुत सारी फॉर्मेलिटीज़ हैं, तो उसी के बारे में पूछ रहा है। तो ये जो, अ, कृषि सखा जो ऐप है ये भी इसी स्कीम के तहत जो है लॉन्च की गई है। तो ये जो है भारतीय एक्सा जनरल इंश्योरेंस ने लॉन्च की है। तो ये जो है इनको ये बताएँगे कि किस तरह की उनको क्रॉप उगानी चाहिए, क्रॉप, क्रॉप के कौन-कौन से मेथड्स हैं, उनके इरिगेशन के जो तरीके हैं उनको बेटर कैसे किया जाए, उनकी जो रिक्वायरमेंट्स हैं फार्मर्स की उसके हिसाब से जो है वो क्रॉप कैसे उगाएँ, यानी कि उनकी जो डेली फार्मर नीड्स हैं, जो डेली नीड्स होती हैं उसके, उसमें वो क्या चेंजेस करें ताकि क्रॉप का प्रोडक्शन अच्छा हो। तो ये सब चीज़ें जो हैं बेसिकली उनकी जो प्रोडक्टिविटी है किसान की उसको बढ़ाने के लिए ये, अ, किया गया है। और जो किसान डिसीज़न लेते हैं कि कौन सा पेस्टिसाइड डालना है, कौन सा, अ, फसल उगानी है, वो सब जो है एक कस्टमाइज़ तरीके से इनको बताया जा सके। हालाँकि, अ, मुझे नहीं लगता कि बहुत सारे किसान ऐप चलाना जानते होंगे, पर फिर भी, अ, एटलीस्ट कुछ तो हुआ है किसानों के लिए, एटलीस्ट सरकार ने कुछ किया है और काफ़ी समय से कुछ कर रही है, काफ़ी कुछ कर रही है। और, अ, तो इसमें इनको ये भी बताया जाएगा कि और जो वैज्ञानिक तरीके हैं, साइंटिफिक वेज ऑफ फार्मिंग, इनको ये भी बताया जाएगा इस ऐप के through, scientific ways of, uh, farming ये सब इनको बताया जाएगा। इसके बाद में जो इनके बोने के यानी कि सोइंग मेथड्स हैं उनको कैसे बेटर करें वो भी बताया जाएगा, और कौन-कौन सी क्रॉप्स उगाएँ जैसा हमने पहले डिस्कस किया।
और जैसे अगर कभी बारिश आने वाली है या किस तरह की वेदर रहने वाली है, ये सब भी इनको इस ऐप के थ्रू इन्फॉर्म किया जाएगा। मार्केट का प्राइस क्या चल रहा है, मार्केट का प्राइस क्या चल रहा है, क्रॉप का प्राइस क्या चल रहा है, वो सारा फार्मर्स को बताया जाएगा। और उनकी इंश्योरेंस के बारे में तो ऑफ कोर्स ये ऐप इनको बताएगी। तो अब बात कर लेते हैं भारतीय एक्सा जनरल इंश्योरेंस की। तो ये जो है ये 2008 में इस्टेब्लिश की गई थी, इंश्योरेंस कंपनी है और इसका हेडक्वार्टर है मुंबई में, जो कि महाराष्ट्र की कैपिटल। और इनके जो एमडी और सीईओ हैं, एमडी और सीईओ ये हैं संजीव श्रीनिवासन, संजीव श्रीनिवासन, राइट। तो ये आपको ध्यान में रखना है। और इनकी जो टैग लाइन है काफ़ी एग्जाम से पूछी गई है, भारतीय एक्सा इंश्योरेंस की टैग लाइन, तो ये है सुरक्षा का नया नज़रिया, सुरक्षा का नया नज़रिया। यह है भारतीय एक्सा, क्योंकि ये इसने लॉन्च की है तो ये इंपॉर्टेंट हो जाता है, तो आपको ये सब चीज़ें ध्यान रखनी है। संजीव श्रीनिवासन और इसके बाद में एस्टैब्लिश 2008, वहाँ हेडक्वार्टर मुंबई महाराष्ट्र, और टैग लाइन जो है सुरक्षा का नया नज़रिया। तो चलिए आज के लास्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। रिसेंटली गुसेप्पे कॉन्टे इन्होंने रिज़ाइन कर दिया। ये कहाँ के प्राइम मिनिस्टर थे? तो ये प्राइम मिनिस्टर थे आपके इटली के, राइट। तो आप देखते हैं कि इटली ने कोरोना, आप जानते होंगे कि जो सबसे ज़्यादा कोरोना जो स्टार्ट हुआ था, बहुत ज़बरदस्त वेव जो पकड़ी थी कोरोना ने, वो इटली से ही पकड़ी थी। और काफ़ी तकरीबन पिछले साल से काफ़ी प्रॉब्लम में चला गया था इटली, और अभी रिसेशन में है काफ़ी, पिछले काफ़ी समय से इकॉनमी जो है डाउन है इटली की। और इसी वजह से जो है इनके जो प्राइम मिनिस्टर थे काफ़ी प्रेशर में थे। और अभी एक दो दिन पहले ही इन्होंने जो है अपनी संसद में, इनकी संसद का नाम होता है सेनेट, जैसे हमारी संसद का नाम होता है संसद, तो इनकी जो संसद है उसका नाम होता है सेनेट। तो सेनेट में इन्होंने मेजोरिटी खो दी थी, इसी वजह से इन्होंने प्रेसिडेंट को रिज़ाइन कर दिया। तो इसके बाद में इन्होंने अपनी कंट्री को रिसेशन में, इकनॉमी में जो रिसेशन चल रहा है वो, प्लस कोरोना का टाइम, प्लस वैक्सीनेशन जो है इटली को प्रोवाइड टाइम से नहीं की जा रही है, जिसकी वजह से 400 लोग प्रतिदिन, इवन हायर देन दैट, ये यहाँ पे डेथ्स हो रही हैं। तो काफ़ी प्रॉब्लम है इटली इस टाइम। तो इटली से जुड़े इंपॉर्टेंट, तो एक तो गुसेप्पे कॉन्टे यहाँ के प्राइम मिनिस्टर रिज़ाइन कर गए। और अब देखिए पॉलिटिकल क्राइसिस भी आ गया, इकोनॉमिक क्राइसिस चल रहा था, अब पॉलिटिकल क्राइसिस भी आ गया। यहाँ के जो इटली है, इटली का जो कैपिटल है रोम, जहाँ पर आपका फूड एंड एग्रीकल्चरल ऑर्गेनाइजेशन का हेडक्वार्टर भी है। खाने से रिलेटेड कुछ भी चीज़ें जिनके हेडक्वार्टर हमेशा आप देखेंगे ये रोम में ही मिलेंगे, इटली। और यहाँ की जो कैपिटल है ये रोम है, और ये बहुत ऑर्गेनाइजेशंस का हेडक्वार्टर भी है। और यहाँ के जो प्रेसिडेंट हैं ये आपसे पूछ सकते हैं, क्योंकि प्रेसिडेंट को ही इन्होंने अपना रेजिग्नेशन दिया है, और इनका नाम है सर्गियो सर्गियो मटरेला। तो इंटरेस्टिंग सा नाम है, आप याद भी कर सकते हो कि सर गया और मटर आ गया, तो आप कैसे भी याद कर सकते हो, राइट। तो ये सारी इन्फॉर्मेशन आपको याद होनी चाहिए। तो इटली जो है एक यूरोपियन कंट्री है, तो यहाँ की जो करेंसी है वो है यूरो, राइट। तो ये आपने ध्यान में रखना है। तो और ये फर्स्ट कंट्री था, आपको ध्यान ये भी रखना है, कोरोना अपडेट है कि फर्स्ट कंट्री था जिसको सबसे ज़्यादा कोरोना का जो क्राइसिस का नुकसान हुआ था और अभी तक भी ये इससे उभर नहीं पाए हैं। तो गाइज़ ये थी आज की, अच्छा एक और आई थिंक ये दोबारा रिपीट हो गया क्वेश्चन, तो आप इसको पढ़ लीजिएगा। तो ये थी आज की Current Affairs और उम्मीद करता हूँ कि आपको मज़ा आया होगा और कंप्लीट इन्फॉर्मेशन आपको यहाँ पे मिलेगी, क्योंकि बुक से आप पढ़ते हैं तो आप एक लाइन पढ़ के भूल जाते हैं, लेकिन यहाँ पे मैं एक आपको सारी डिटेल इन्फॉर्मेशन बताता हूँ ताकि आपका कोई भी एग्ज़ाम का कोई भी क्वेश्चन जो कि स्टैटिक जीके से भी लिंक्ड है वो भी आपके सभी कवर हो जाए। तो इसी के साथ हम मिलते हैं कल हमारी नेक्स्ट जनवरी के लास्ट डे की 2021 के Current Affairs के साथ में। So thank you so much everyone.